Hi YouTube, this is Dev and I welcome you all to All About Pets. आप सभी का स्वागत है all about pets में। और आज मैं आया हूँ अतुल भाई के सेटअप पे। इन्होंने चाइनीज़ केजेस लगाए हैं, देसी केजेस हटा दिए हैं। विजय भाई तो ऑब्वियसली मेरे साथ होते ही हैं। और इन्होंने क्या किया है, इन्होंने कुछ नायाब नायाब बर्ड्स अपने पास रखा हुआ है स्टॉक में फ़िलहाल, जो मैं आपको दिखाऊंगा। और वीडियो आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है, तो एंड तक ज़रूर देखिएगा। उसके बाद इनके पास कुछ बर्ड्स ऐसे हैं जो जल्दी से ब्रीड नहीं करते, वो भी इनके पास आके ब्रीड करे हुए हैं, जो मैं आपको आगे दिखाने वाला हूँ। तो वीडियो ज़रूर एंड तक देखिएगा। एंड फिलहाल आप इस सेटअप का ओवरव्यू देखिए जो कि बहुत अच्छा है। तो खैर, let's not waste any of your time and let's start the video. And हमारे पास फ़िलहाल है एक पेयर जिसमें है येलो साइडेड का मेल एंड पाइनएप्पल की फ़ीमेल। पाइनएप्पल की फ़ीमेल इसमें बहुत ही ज़्यादा सुंदर है और इनके पास आप देख सकते हैं कि तीन से चार बेबीज़ ये फ़िलहाल पाल रहे हैं एंड बहुत अच्छे से पाल रहे हैं। तो अगर मैं बताऊं तो ये अभी स्टार्टिंग ही है सीज़न का एंड उन्होंने बेबीज़ निकाल दिए। खैर आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे हमारे पास एक cockatiel का पेयर एंड ये एक्चुअली सफ़ेद सोना है। क्यों? क्योंकि ये जो पेयर है ये पहली बार ब्रीडिंग इसने करी है एंड इसको विजय भाई ने थर्टी थाउजेंड का लिया है। क्यों लिया है वो रीज़न भी मैं आपको बता देता हूँ, वो जो है आपको अभी दिख जाएगा। खैर ये नीचे किया मैंने इसकी कुंडी एंड अगर मैं नेस्ट बॉक्स खोलूँ तो ये देखिए, देख रहे हैं चार healthy babies, parent raised and वो पेरेंट्स हैं आपके सामने जो मैंने अभी आपको दिखाया था। तो ये जो पेयर है ये चार बच्चे निकालता है, चार बच्चों को अच्छे से पालता है। एंड अगर चार बच्चों के साथ आपको कोई पेयर थर्टी थाउजेंड में मिले तो आप क्यों ना ले। तो अतुल भाई से विजय भाई ने ये पेयर जो है थर्टी थाउजेंड का लिया है। सही से मैं आपको दिखा देता हूँ, आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। नेस्ट बॉक्स के अंदर से मैं कोशिश करता हूँ कि आपको ये पेयर दिख जाए। ये देखिए, ठीक है, ये वाला पेयर है, विजय भाई ने लिया है अतुल भाई से थर्टी थाउजेंड का विथ फोर चेक्स। तो देखिए, अगर आपके पास देखा हुआ पेयर है, अच्छा ब्रीडिंग करता हुआ पेयर है, सो I don't think कि आपको लेने में कहीं झिझकना चाहिए, क्योंकि चीज़ अच्छी मिल गई, अब आगे ब्रीड करता रहेगा और कहीं ना कहीं इनका जो पैसा है वो वसूल हो जाता। खैर आगे बढ़ते हैं। एक और पेयर है कॉन्योर का जो कि बहुत ही गजब है। क्यों? क्योंकि इस ये जो है है तो पाइनएप्पल एंड येलो साइडेड का पेयर, बट इसने आज अब की बार दो ब्लू येलो साइडेड के बेबीज़ निकाल दिए हैं एंड दोनों जो ये ब्लू येलो साइडेड के बेबीज़ हैं ये अच्छे से पाल भी रहे हैं, देख रहे हैं। तो इन्होंने एक्चुअली स्प्लिट स्प्लिट बर्ड्स लिए थे एंड स्प्लिट बर्ड्स में से इन्होंने जो है दो ही अंडे दिए और दोनों में जो है ये ब्लू येलो साइडेड के बेबीज़ निकल गए, जिनकी कीमत टू बी ऑनेस्ट बहुत है। आज अगर आप एक बच्चा खरीदने जाए तो ये ग्यारह से बारह साढ़े बारह हज़ार का एक मिलता है ब्लू येलो साइडेड। काफ़ी ज़्यादा महंगा हो गया है म्यूटेशन। एंड अगर आपके पेयर ने दो बच्चे निकाल दिए तब तो वाह वाह है उस पेयर का।
खैर मैं आपको इन बेबीज़ को भी निकाल कर दिखाने की कोशिश करता हूँ, आपको पता चल जाएगा। तो देखिए एक ये बेबी मैंने पकड़ लिया, थोड़ा थोड़ा शांत सा है। जो दूसरा बेबी है वो बहुत ज़्यादा भागता है इधर उधर, तो इसको अच्छे से खिलाया हुआ है। एंड जो दूसरा बेबी है इसको भी मैं पकड़ता हूँ, ये देखिए अब ये जो है भाग रहा है इधर उधर, बट इसको शायद अच्छे से इसने नहीं खिलाया, एज I could see इन्होंने नहीं खिलाया, बट ऑब्वियसली कोई फिक्र करने वाली बात नहीं है, ये <clears throat> पाल लेंगे अपने बच्चे को अच्छे से। ये इतना बड़ा तो इन्होंने कर ही दिया है। खैर आगे बढ़ते हैं। तो आगे बढ़ते हुए आपको पता ही है कि इनके पास कुछ मिले चाहे ना मिले, इनके पास जावा तो होती ही होती है। तो यहाँ पे फ़िलहाल है हमारे पास वाइट जावा और साथ में फ़ॉन है और कुछ सिल्वर के पीसेस भी हैं जो इन्होंने रखे हुए हैं। I am not sure कि ये सेल के लिए रखे हुए हैं या इन्होंने पर्सनली ब्रीडिंग करने के लिए रखी हुई हैं, बट ये जावा है इनके पास। मेरे ख्याल से ये अभी लगा देंगे इनके पास नेस्ट बॉक्स, यानी जावा जल्दी ब्रीडिंग करेंगे। यही नहीं, इन्होंने जो है ब्लैक जावा अलग से निकाल के रखी हुई है और ब्लैक जावा भी जो है काफ़ी सारे पीसेस है इसमें, कुछ छब्बीस से सत्ताईस पीसेस हैं जो कि रखे हुए हैं। I guess ये सेल के लिए ही है, मेरे ख्याल से कोई आएगा तो उसको दे भी देंगे आ, सही प्राइस पर। खैर मैं यहाँ पे सेल का वीडियो बना नहीं रहा हूँ, मैं बस नॉर्मली एक ओवरव्यू सा दिखा दिखा रहा था आपको इस सेटअप का। बट देखिए जावा की जो साउंड है ना बहुत अच्छी लगती है। एंड कुछ कुछ लोगों को जो ये ब्लैक जावा जो होती हैं, जो आपको सामने दिख रही हैं, जो नॉर्मल नेचुरल कलर होता है, ये बहुत पसंद आती है। रीज़न बीइंग ये जल्दी ब्रीडिंग करती है और बच्चों को भी ये बहुत अच्छे से पालती है। वाइट जावा का थोड़ा परेशानी रहता है, बट ये जो जावा है ये बहुत सही होती है। खैर आगे बढ़ते हैं।
तो यहाँ पे देखने को मिलते हैं हमारे पास बहुत सारे बहुत सारे सन कॉन्योर के बेबीज़। साथ में एक है यहाँ पे लुटिनो कॉकटेल का बेबी। ये जो है पूरा का पूरा लॉट अवेलेबल है इनके पास। इसमें हाइपर रेड फैक्टर के भी हैं, इसमें येलो डोमिनेंट भी हैं, इसमें बहुत सारे अलग अलग टाइप के यहाँ पे सन कॉन्योर्स बेबीज़ अवेलेबल हैं। एंड uh, <clears throat> काफ़ी हेल्दी है। इन्होंने अभी फीडिंग करा के गई हैं। यहाँ पे जो मेड इनकी आती है वो फीडिंग करा के जाती है। uh, इतने सारे सन कॉन्योर्स थे, उनके साथ भी एक छोटा सा इन्होंने कॉकटेल का बेबी भी रख दिया है, क्योंकि इनकी लगभग लगभग हाइट एंड वेट जो है लगभग लगभग इनका सेम है। खैर मैं कोशिश करता हूँ कि एक आध बेबी मैं उठाऊँ और आपको मैं दिखाऊँ, बट खैर बाद में देखते हैं। बेबी तो है ही इनके पास हेल्दी। खैर आगे बढ़ता हूँ और मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे आ, ये वाला पेयर, इसको बोलते हैं पीच फ्रंटेड कॉन्यूर। तो गाइज़ इनके पास जो पीच फ्रंटेड कॉन्यूर है, इन्होंने कहीं से फीमेल मंगवाई, उस बंदे ने फीमेल को दो साल रखी, मेल नहीं मिला और उन्होंने इनको दे दी। <clears throat> अब हमारे अतुल भाई तो है ही बहुत चालाक चतुर एंड इनके पास जो है सोर्सेज भी बहुत है। तो इन्होंने करा क्या मैं आपको बताता हूँ। इन्होंने with in a month और टू इन्होंने पीच फ्रंटेड का मेल मंगवा लिया कहीं से ढूंढ ढांड के, जो कि काफ़ी महंगा पड़ा इनको। इन्होंने पीच फ्रंटेड के मेल के बदले एक अफ्रीकन ग्रे का मेल दे दिया था। खैर उसके पंख इतने ज़्यादा नहीं आ रहे थे, बट खैर वो मेल था तो करीबन करीबन पचास हज़ार का, तो उन्होंने लगभग लगभग पचास हज़ार खर्च करके वो मेल लिया है। खैर ये है एक सनचिक का पेयर, तो इसमें फीमेल ब्रीड कर चुकी है, मेल ब्रीडिंग करता हुआ है, मतलब सॉरी ब्रीड करेगा पहली बार। और ये जो है ये पेयर आया है विजय भाई के पास से, तो विजय भाई ने अतुल भाई को ये पेयर दिया है, पेयर लगा लगाया है एंड अतुल भाई ने इसको ब्रीडिंग पे लगा दिया है। Let's hope कि ये जल्दी ब्रीडिंग करेंगे। खैर आगे बढ़ते हैं, एक और पेयर चैटरिंग लॉरी का। तो चैटरिंग लॉरी जो होती है बिल्कुल रेड इन कलर होती है और बहुत ही अच्छी लगती है देखने में। नीचे मेल है, ऊपर फीमेल है, फी, फीमेल टेम्ड है, मेल जो है टेम्ड नहीं है, पास में आता है उंगली दो तो टच करता है और दो तीन बार और फिर काट लेता है। तो ये भी जो है एक अच्छा पेयर है जो इन्होंने उठाया है। एंड इनका मैं अगर प्राइस बताऊं तो ये करीबन करीबन eighty five thousand to lakh rupees के बीच में एक पेयर इनका आता है चैटरिंग लॉरी का। देखने में बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत होती है एंड होपफुली होपफुली जल्दी ही जल्दी ब्रीड कर लेंगी। एंड जो अगर ये ब्रीड करती है तो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगा इनकी प्रोग्रेस। ये है इनके पास लेफ्ट साइड में क्रिम्सन क्रिम्सन बेली का एक मेल और राइट साइड में है पर्ली कॉन्योर की फीमेल। पहले क्रिम्सन बेली का जो मेल था वो किसी पाइनएप्पल के साथ शायद इन्होंने लगाया हुआ था। अब इन्होंने क्या किया है, अब इनको पर्ली की फीमेल दे दी है। हालांकि ये है तो अलग अलग स्पीशीज़ के बर्ड्स, लेकिन है कॉन्योर्स एंड होपफुली ये ब्रीडिंग कर जाएंगे। अगर ब्रीडिंग करते हैं तो ब्रीडिंग का प्रोग्रेस भी दिखा दूंगा। खैर ये सन कॉन्योर्स है इनके पास फिलहाल सेल्फ हुए हुए। एंड नीचे आता हूँ तो नीचे इनके पास है kakariki का पेयर। तो kakariki के पेयर ने ब्रीडिंग की हुई है। यहाँ पे जो है लुटिनो का मेल है एंड जो फीमेल है वो ग्रीन कलर की है, वो कानी है। लेकिन इनके पास ये भी ब्रीड करके बैठी हुई है और मैं आपको अभी ब्रीडिंग प्रोग्रेस इनका दिखा देता हूँ। तो देखिए यहाँ पे मेल बैठा हुआ है, मेल लुटिनो कलर का है। लुटिनो बोले तो येलो कलर के जो बर्ड्स होते हैं विद रेड आइज उनको लुटिनो कहा जाता है। तो यहाँ पे मेल काफ़ी हट्टा कट्टा लुटिनो है एंड फीमेल इसमें ग्रीन कलर की है। फीमेल को मैं अभी आपको दिखाता हूँ जो अंडों पे बैठी हुई है। तो खैर ये रहा इनका नेस्ट बॉक्स एंड अगर नेस्ट बॉक्स यहाँ पे खोलें, ये देखिए फीमेल देख रहे हैं, इसकी राइट वाली आईज़ नहीं है गाइस, इसकी राइट वाली जो आंखें हैं ना वो फूट चुकी है। मैं एक मिनट कोशिश करता हूँ कि आपको अच्छे से इसको हटाकर इसके अंडे में आपको दिखा सकूँ। तो ये ब्रीडर पेयर कहीं से लाए थे और यहाँ पे ये ब्रीड करके बैठा हुआ है। हालांकि kakariki इतनी जल्दी ब्रीडिंग नहीं करते हैं, बट ये देखिए इसने पांच एग्स रखे हुए हैं, ठीक है। ये आपके कॉन्यूर जितने होते हैं, ठीक है ना, ये मतलब बजीज जितने छोटे होते हैं ना cockatiels जितने बड़े, तो ये जनरली small conures या उससे थोड़े से छोटे होते होंगे, शोर कम करते हैं। एंड फीमेल इसमें बैठे हुई है आराम से, एंड मेल जो है यहाँ पे घूम फिर रहा है। आप फिर से एक बार देख लीजिए, इनकी खूबसूरती देख के बहुत अच्छा लगता है। आ, बिल्कुल ये वाइट होंगे तो बिल्कुल वाइट होंगे, ग्रीन होंगे तो बिल्कुल ग्रीन होंगे, येलो होंगे तो बिल्कुल येलो होंगे। और सर पे इनका एक रेड कलर का टीका सा लगा होता है जो देखने में बहुत सुंदर लगता है। ये तो मैंने पहली बार अपने आंखों से यहाँ पे इनके सेटअप पे देखा है और ब्रीडिंग करते हुए भी पहली बार देखा है मैंने kakariki को। तो I thought कि आप सबके साथ शेयर करूँ और इनकी ब्रीडिंग पे मैं अलग से एक वीडियो बना दूंगा जो आपको बहुत पसंद आएगी। तो खैर आगे बढ़ते हैं और आपको एक और पेयर दिखाता हूँ जिसने अभी ब्रीडिंग की हुई है इनके पास। तो ये रहा वो पेयर, आपको याद ही होगा कि इनके पास एक लॉरी का लॉट आया था और उन्होंने कुछ पेयर्स अलग अलग लगा दिए थे, ठीक है। ये जो है ये रेनबो लॉरी है एंड रेनबो लॉरी के इनके पास एग्स आए हुए हैं। जी हाँ, लॉरी ने भी इनके पास ब्रीडिंग कर दी है। तो इन्होंने कहा कि इनको दो चार दिन ही हुए हैं एग्स दिए हुए, तो उनके फर्टिलिटी का पता नहीं लगेगा। बट ये रहा, मेल फीमेल दोनों ही आ गए। एंड इनके पास देखिए, लॉरी को ब्रीड कराना काफ़ी मुश्किल होता है, ठीक है। आप लॉरी ले तो लेते हैं लेकिन उसकी ब्रीडिंग काफ़ी ज़्यादा टफ हो जाती है। और अगर आपके पास लॉरी ब्रीड कर जाए तो कंसिडर योरसेल्फ लकी, क्योंकि इतनी जल्दी ये ना ब्रीड करते हैं और इनका खाना, इनका डाइट जो है थोड़ा दूसरे बर्ड से अलग होता है, क्योंकि इनको लिक्विड डाइट ज़्यादा दी जाती है। तो यहाँ पे भाई लॉरी भी ब्रीड करके इनके पास बैठी हुई है। इन्होंने चार पांच पेयर मंगवाए थे, दो पेयर दे दिए, दो पेयर रखे, उसमें से एक पेयर ऊपर रखा है जो अभी ब्रीड करने वाला है, नेस्ट बॉक्स में अंदर घुसता रहता है, और ये तो ब्रीड कर चुका है। खैर बहुत ही अच्छा लगा इनके वीडियो बनाने में, एक सेटअप पे आने में, और ऐसे देख के कि हाँ यार इतनी अच्छी ब्रीड आ रही है तो क्यों ना आपके साथ भी शेयर किया जाए। तो खैर वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। मुझे ऐसे ही प्यार देते रहिए एंड देखते रहिए all about pets. Thank you so much and happy petting. अपना ध्यान रखिए, अपने पेट्स का ध्यान रखिए। I will meet you in the next video. Bye bye.